बच्चों, हम पढ़ रहे हैं कक्षा दस की गणित की पाठ्य पुस्तक का अध्याय बारह, वृत्तों से संबंधित क्षेत्रफल। आज भाग पाँच में हम हल करेंगे हमारी पाठ्य पुस्तक की उदाहरण संख्या दो से तीन तक। प्रत्येक उदाहरण के हल को बच्चों ध्यान से समझते हुए नोट कीजिए और बाद में बिना देखे खुद से हल कीजिए। देखिए, उदाहरण संख्या दो, ध्यान से पढ़ेंगे बच्चों और फिर हल करेंगे। त्रिज्या चार सेंटीमीटर वाले एक वृत्त के त्रिज्य खंड का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए जिसका कोण 30 डिग्री है। तो आपको एक वृत्त दिया गया है, उसकी त्रिज्या है चार सेंटीमीटर, त्रिज्या खंड का कोण दिया गया है 30 डिग्री और आपको त्रिज्या खंड का क्षेत्रफल ज्ञात करना है। फिर आगे आपसे कहा गया है साथ ही साथ ही संगत दीर्घ त्रिज्या खंड का क्षेत्रफल भी ज्ञात कीजिए, जबकि पाई का मान आपको कितना लेना है, तीन पॉइंट एक चार का प्रयोग करना है, पाई बराबर तीन पॉइंट एक चार का प्रयोग करना है। देखिए समझिए बच्चों, एक वृत्त है आपके पास, एक वृत्त है जिसकी त्रिज्या क्या है, चार सेंटीमीटर है। ये चार सेंटीमीटर त्रिज्या वाला एक वृत्त है जिसमें एक क्या है, त्रिज्य खंड बना हुआ है। ये ओ ए पी बी एक क्या है, ये त्रिज्य खंड है और इसका कोण कितना है, तीस डिग्री। हमें इसका क्षेत्रफल ज्ञात करना है। साथ ही ये जो दीर्घ त्रिज्य खंड है, ये जो बच्चों दीर्घ त्रिज्य खंड है, इस दीर्घ त्रिज्य खंड का क्षेत्रफल भी हमें ज्ञात करना है। तो उदाहरण संख्या दो को कैसे हल करेंगे, देखिए यहाँ हल में आप सबसे पहले लिखिए जो आपको ज्ञात है। वृत्त की त्रिज्या बताइए, वृत्त की त्रिज्या, वृत्त की त्रिज्या आर बराबर है चार सेंटीमीटर तथा त्रिज्य खंड का कोण थीटा बताइए, ये कितना है, तीस डिग्री। आपको क्या क्या ज्ञात करना है, इस लघु त्रिज्य खंड का क्षेत्रफल और दीर्घ त्रिज्य खंड का क्षेत्रफल। तो पहला लघु त्रिज्य खंड का क्षेत्रफल ज्ञात करते हैं। लघु त्रिज्य खंड का क्षेत्रफल, लघु त्रिज्य खंड का क्षेत्रफल सूत्र बताइए बच्चों। लघु त्रिज्य खंड का क्षेत्रफल का सूत्र होता है पाई आर स्क्वायर थीटा बटे तीन सौ साठ डिग्री। सबके मान भर दीजिए तो ये आ जाएगा तीन पॉइंट एक चार, आर की जगह चार और थीटा की जगह तीस डिग्री बटे तीन सौ साठ डिग्री। देखिए कैलकुलेट कीजिए, ये जीरो से ये जीरो कट गया, ये तीन से ये छत्तीस कट जाएगा बारह बार, चार से ये बारह कट जाएगा तीन बार, और ये आपके पास आ जाएगा, देखिए ये आ जाएगा तीन पॉइंट एक चार गुणा चार बटे तीन, अर्थात चार से गुणा कर लीजिए, चार चौक सोलह, चार एकम चार और एक पाँच, चार तिया बारह, बारह पॉइंट पाँच छः बटे तीन, बारह पॉइंट पाँच छः में तीन का भाग लगाइए बच्चों, ये आ जाएगा तीन चौक बारह, तीन एकम तीन, दो बच गया छब्बीस, तीन आठ चौबीस, दो बच गया तीन छिके अठारह सेंटीमीटर स्क्वायर, या आप इसको लिख सकते हैं चार पॉइंट एक नौ सेंटीमीटर स्क्वायर, लगभग कितना? चार पॉइंट एक नौ सेंटीमीटर स्क्वायर। फिर देखिए दूसरा आपको ज्ञात करना है संगत दीर्घ त्रिज्य खंड का क्षेत्रफल, संगत दीर्घ त्रिज्य खंड का क्षेत्रफल। तो इस लघु लघु त्रिज्य खंड के संगत दीर्घ त्रिज्य खंड का क्षेत्रफल हम कैसे ज्ञात करेंगे बच्चों? हम वृत्त के क्षेत्रफल में से पाई आर स्क्वायर में से घटा लेंगे इस लघु त्रिज्य खंड का क्षेत्रफल पाई आर स्क्वायर थीटा बटे तीन सौ साठ डिग्री को। पाई का मान तीन पॉइंट एक चार, आर का मान चार और लघु त्रिज्य खंड का क्षेत्रफल अभी हमने निकाला कितना आया चार पॉइंट एक नौ। तो ये आ जाएगा आपके पास, देखो चार चौक सोलह, सोलह चौक चौंसठ, हासिल कितनी? देखो चार को चार से गुणा करोगे सोलह आएगा, सोलह का पड़ा बोलो चार बार, सोलह चौक चौंसठ, हासिल छः, सोलह एकम सोलह और छः कितना हो गया बाईस, हासिल दो, सोलह तिया अड़तालीस, सोलह तिया अड़तालीस और दो कितना हो गया पचास। तो ये पचास पॉइंट दो चार में से आप घटा लो चार पॉइंट एक नौ, ये आपके पास आ जाएगा छियालीस पॉइंट ज़ीरो पाँच सेंटीमीटर स्क्वायर, जिसको आप लिख सकते हैं छियालीस पॉइंट एक सेंटीमीटर स्क्वायर लगभग कितना? छियालीस पॉइंट एक सेंटीमीटर स्क्वायर। तो लघु त्रिज्या खंड का क्षेत्रफल चार पॉइंट एक नौ सेंटीमीटर स्क्वायर लगभग और संगत दीर्घ त्रिज्या खंड का क्षेत्रफल छियालीस पॉइंट एक सेंटीमीटर स्क्वायर लगभग बच्चों, ठीक है। इस तरीके से आप उदाहरण संख्या दो के हल को अपनी नोटबुक में लिखिएगा, ठीक है बच्चों। बढ़ते हैं अगले उदाहरण की ओर। देखिए अगला उदाहरण, उदाहरण संख्या तीन, आकृति 12.9 में इस आकृति में दर्शाए गए वृत्तखंड का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। ये जो वृत्तखंड बच्चों आपको दर्शाया गया है आकृति संख्या 12.9 में, इसका क्षेत्रफल आपको ज्ञात करना है, जबकि वृत्त की त्रिज्या आपको दी गई है 21 सेंटीमीटर और थीटा कोण AOB आपको दिया गया है 120 डिग्री और ये भी कहा गया है कि पाई का मान लीजिए बाईस बटे सात। देखिए इस वृत्तखंड का क्षेत्रफल आपको ज्ञात करना है, वृत्त की त्रिज्या है 21 सेंटीमीटर, थीटा है 120 डिग्री। हल में आप लिखेंगे, सबसे पहले हल में आप लिखेंगे जो चीज़ आपको दी गई है। तो देखो वृत्त की वृत्त की त्रिज्या आपको दी गई है, वृत्त की त्रिज्या आर आपको दी गई है 21 सेंटीमीटर तथा थीटा आपको दिया गया है 120 डिग्री। आपको ज्ञात करना है वृत्त खंड का क्षेत्रफल। तो याद कीजिए बच्चों, वृत्त खंड का क्षेत्रफल क्या होता है? वृत्त खंड का क्षेत्रफल वो होता है पाई आर स्क्वायर थीटा बटे 360 डिग्री माइनस एक बटे दो आर स्क्वायर साइन थीटा। ठीक है, भर दीजिए, भर दीजिए मान भर दीजिए। पाई का मान बाईस बटे सात, आर इक्कीस, तो आर स्क्वायर हो जाएगा इक्कीस गुणा इक्कीस, थीटा, थीटा है 120 डिग्री बटे में है 360 डिग्री माइनस एक बटे दो आर स्क्वायर इक्कीस गुणा इक्कीस गुणा साइन थीटा, साइन थीटा। देखो साइन 120 डिग्री कितना, साइन 120 डिग्री। कैलकुलेट कीजिए, ये जीरो से ये जीरो कैंसिल हो गया, 12 से इसको काटेंगे तो बारह तिया छत्तीस, तीन, तीन से इसको काटेंगे सात बार और ये सात से ये सात कट जाएगा, ये आपके पास आ जाएगा। देखो, देखो बच्चों, बाईस, बाईस गुणा इक्कीस कितना आ जाएगा, बाईस गुणा इक्कीस माइनस इक्कीस को इक्कीस से गुणा करेंगे कितना आ जाएगा, चार सौ इकतालीस बटे दो गुणा साइन 120 डिग्री का मान बच्चों आपको याद रखना है। साइन 120 डिग्री कह दो या कह दो कोस 30 डिग्री कितना होता है, रूट तीन बटे दो। साइन 120 डिग्री का मान कितना होता है, रूट तीन बटे दो। तो यहाँ रख देंगे आप साइन 120 डिग्री का मान, ये हो जाएगा रूट तीन बटे दो। और ये आपके पास आ जाएगा देखो बाईस एकम बाईस हासिल दो, बाईस दूनी चौवालीस और दो छियालीस, चार सौ बासठ माइनस चार सौ इकतालीस रूट तीन बटे चार सेंटीमीटर स्क्वायर कितना आ जाएगा, चार सौ बासठ माइनस चार सौ इकतालीस रूट तीन बटे चार सेंटीमीटर स्क्वायर। आप चाहें तो आगे कैलकुलेट कर सकते हैं बच्चों, रूट तीन का मान, रूट तीन का मान आप रख देंगे एक पॉइंट सात तीन दो और आगे कैलकुलेट कर सकते हैं। बाकी आपको आगे कैलकुलेट करने की और अधिक आवश्यकता नहीं है। देखिए इस तरीके से हल करेंगे। उदाहरण संख्या तीन को बहुत आसान है। सीधा सा आपसे पूछा है वृत्तखंड का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। वृत्तखंड के क्षेत्रफल का सूत्र होता है पाई आर स्क्वायर थीटा बटे तीन सौ साठ डिग्री माइनस एक बटा दो R square sine theta. Pi का मान बाईस बटे सात, आर आपको दिया गया है इक्कीस सेंटीमीटर, थीटा आपको दिया गया है एक सौ बीस डिग्री। रख देंगे, बस आपको याद रखना है साइन 120 डिग्री का मान कितना होता है रूट तीन बटे दो, ठीक है। तो बच्चों आज हमने हल किए हैं हमारी पाठ्य पुस्तक की उदाहरण संख्या दो से तीन तक। उम्मीद करता हूं दोनों उदाहरण आपको अच्छे से समझ में आए हैं। आपने मेरे साथ साथ दोनों उदाहरणों को हल किया है और अब आप बिना देखे दोनों उदाहरणों को हल करेंगे बच्चों। खुश रहिए, पढ़ते रहिए बच्चों। धन्यवाद।